तो देखो प्यारे बच्चों, हम लोगों ने कॉन्केव मिरर से इमेज फॉर्मेशन कैसे होता है इसके लिए चार रूल पढ़ लिए हैं। वो चारों रूल क्या हैं एक बार फटाफट से। पहला रूल ये है कि जब भी इंसिडेंट रे मिरर पर आएगी, बट कैसी आएगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, तो वो हमेशा रिफ्लेक्शन के बाद फोकस से पास करेगी। सिंपली पैरेलल आएगी तो कहां से जाएगी, फोकस से जाएगी। सेकंड रूल ये है कि अगर कोई भी रे, इंसिडेंट रे फोकस से आएगी तो आफ्टर रिफ्लेक्शन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। और थर्ड रूल ये है कि अगर कोई भी रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करती है तो वो अपने पाथ को क्या करेगी, रिट्रेस करेगी। यही है, ठीक है। और फोर्थ और फाइनल रूल क्या है? फोर्थ और फाइनल रूल ये है कि अगर कोई भी रे कोई एक एंगल बना रही है, ठीक है, मान लीजिए एंगल ऑफ इंसिडेंस आई, तो जितने एंगल से वो आई थी उतने ही एंगल से आफ्टर रिफ्लेक्शन वो रिफ्लेक्ट करेगी। ओके, ठीक है, यहां तक क्लियर है बात? ओके, तो अब मैं कुछ इमेज फॉर्मेशन आपके सामने शेयर करता हूं। देखो बच्चों, किसी भी ऑब्जेक्ट को रखने के लिए क्या क्या पोजीशन हो सकती है, क्या क्या पोजीशन हो सकती है, ये मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था। हम लोग कहाँ कहाँ रख सकते हैं, इन्फिनिटी पर रख सकते हैं, beyond centre of curvature, centre पर, है ना, between C and F, F और पोल और फोकस के बीच में। ये सब हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने लास्ट क्लास अच्छे से अटेंड की है तो आपको ये सब चीजें पता होंगी। मैं केवल उससे आगे की बातें करूंगा आज, ठीक है। तो इमेज फॉर्मेशन बाय कौन सा mirror, concave mirror. Image formation by concave mirror. Okay, सबसे पहला <coughs> first, when object at infinity, जब ऑब्जेक्ट कहां पर है, ये मैंने ऑब्जेक्ट की पोजीशन लिख दी है, ठीक है। अब बनाना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बनाएंगे एक कॉन्केव मिरर। ये मैंने बना दिया एक कॉन्केव मिरर। समझ लो बहुत आसान है, इमेज फॉर्मेशन करना बहुत आसान है। फिर मुझे क्या बनाना होगा, एक प्रिंसिपल एक्सिस, कोई दिक्कत नहीं सर इसमें तो। और ये बात सभी बच्चे जानते हैं, ये क्या है, पोल, ठीक है। और इसका क्या रहा होगा यहां पर कहीं Centre of curvature. जिस स्फेरिकल गिलास का ये मिरर एक पार्ट है, उस स्फेरिकल गिलास का ये क्या है? सेंटर। ठीक है, क्लियर है यहां तक? अच्छा, अब मैं ऑब्जेक्ट को अपने इंफिनिटी पर रख रहा हूं। इंफिनिटी पर ऑब्जेक्ट यहां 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 कहीं भी हो सकता है, ठीक है, वो हम लास्ट क्लास में समझ चुके हैं। तो मैं उस ऑब्जेक्ट से जो इंफिनिटी पर कहीं रखा है उससे दो रे लेकर आ रहा हूं, दो, ठीक है। पहली रे तो ये आई, ठीक है, और उससे एक रे और लेकर आया, मान लीजिए यहां कहीं, ये दो रे लेकर आया हूं, ठीक है। <coughs> अब ये दोनों रे रिफ्लेक्ट करेंगी मिरर से, रिफ्लेक्ट करेंगी तो कौन सा रूल इसमें लगेगा? फोर्थ वाला रूल। कौन सा रूल? फोर्थ वाला रूल, क्योंकि मैं किसी एंगल पर लेकर आया हूं। अब मुझे एंगल बनाना है, एंगल बनाने के लिए मुझे नॉर्मल ड्रॉ करना पड़ेगा, और नॉर्मल कहां से ड्रॉ होता है? सेंटर से, ठीक है। तो मैं सेंटर से पहले तो यहां पर एक नॉर्मल बनाता हूं, ठीक है, क्लियर है। अब यहां पर एक एंगल क्रिएट हुआ होगा आई, जितना एंगल यहां पर है उतने ही एंगल से ये क्या हुई होगी बोलो? रिफ्लेक्ट हुई होगी। <coughs> ये बात क्लियर है ना? ठीक है, ओके। ये एक हो गया काम। दूसरा, ये वाली जो रे है ये यहां आई। अब मुझे नॉर्मल से क्या करना पड़ेगा? नॉर्मल बनाने के लिए कहां से नॉर्मल लाना पड़ेगा बताओ? सेंटर से, यहीं तो लाना पड़ेगा इस पॉइंट पर। तो यहां पर क्या बन के तैयार हो गया? एक एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है। अब ये वाली रे भी क्या करेगी बोलो? रिफ्लेक्ट। ये वाली रे भी क्या कर रही होगी बोलो? रिफ्लेक्ट। जितने एंगल से आई हैं उतने एंगल से ये रिफ्लेक्ट कर जाएंगी। अब ये कहीं ना कहीं रिफ्लेक्ट जब कर रही होंगी, मान लीजिए ये ऐसे रिफ्लेक्ट कर गई, ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट अगर आप देखोगे तो ये पॉइंट आपको मिलेगा कौन सा? फोकस। कौन सा पॉइंट रहा होगा ये? फोकस। यानी कि जो ऑब्जेक्ट है उसकी इमेज कहां बन रही होगी? फोकस पर। अब एक बार फिर से ध्यान दीजिए, पूरा एक बार फिर से बताता हूं क्या क्या किया मैंने। ये मिरर बनाया, आसान है सर। प्रिंसिपल एक्सिस बनाई, आसान है। ये क्या है? पोल, आसान है, ठीक है। ये सी लिखना आसान है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब मैं जो ऑब्जेक्ट मेरा रखा है वो कहां रखा है? इंफिनिटी पर। इंफिनिटी से उस ऑब्जेक्ट से बहुत सारी रेज आ रही होंगी, उनमें से कोई भी दो रे पकड़ कर लाया मैं, ठीक है। एक रे ले आया कहीं पर ऐसे रैंडम, ऐसे जहां मेरा मन किया मैंने वहां बना दिया, ऐसे एक रे ले आया, ये इंसिडेंट रे आ गई, एक और ले आया यहां पर, दो रे आ गई, ठीक। कम से कम दो रे तो चाहिए ना इंटरसेक्ट कराने के लिए, आ गई।
अब फोर्थ वाला रूल क्या कहता है? फोर्थ वाला रूल ये कहता है कि ये जितने एंगल से आई है उतने ही एंगल से क्या करेगी, रिफ्लेक्ट करेगी, बस इतना ही तो कहता है। तो ऐसे ही ये जितने एंगल से आई है उतने ही एंगल से क्या कर रही होगी, रिफ्लेक्ट कर रही होगी, बस इतनी सी तो बात है। तो मैंने यही किया। अच्छा, रिफ्लेक्शन का एंगल बनाने के लिए ध्यान रखना, जो रे जाती है वो कहां से जाती है, सेंटर से। क्यों? क्योंकि ये पूरा क्या रहा होगा, एक सर्कल, क्या रहा होगा, सर्कल, और सर्कल से किसी भी पॉइंट पर जो एंगल बनता है वो कितना बनता है, 90 डिग्री का। ये मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था, ठीक है। तो अब ये वाली रिफ्लेक्टेड रे यहां पर आई, ये वाली रे रिफ्लेक्ट होने के बाद यहां आई, दोनों ने एक दूसरे को क्या कर दिया, जहां भी इंटरसेक्ट करेंगी वहीं पर क्या फॉर्म हो जाएगी, इमेज। तो ये वाला जो फॉर्म, इमेज फॉर्म हुई है वो कहां फॉर्म हुई है, फोकस पर हुई है। अब मान लो ये जो ऑब्जेक्ट था वो ऐसा था, ए बी, सिर्फ एग्जाम्पल के लिए मैंने यहां पर लिखा है इन्फिनिटी पर ऐसा था ये, लेकिन यहां पर जब इमेज आई तो ए यहां पर आया और बी यहां पर आया, तो <coughs> ऑब्जेक्ट तो ऐसा रखा है सीधा, और यहां पर कैसा आया, उल्टा। यहां पर इमेज कैसी बनी, उल्टी बनी। तो ये जो इमेज बनी है, ये पहली बात तो इमेज बनी कहां पर है, तो आंसर है image formed at focus. Image formed at, image की बातें हो रही हैं सारी। अब ये वाली बातें किसकी थी, ऑब्जेक्ट कहां पर रखा था, अब इमेज कहां बनी, फोकस पर। फोकस पर तो बनी, लेकिन कैसी बनी, तो आंसर है रियल। सर रियल क्यों? क्योंकि मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में ये बात बताई थी कि रियल और वर्चुअल में क्या डिफरेंस होता है। रियल का मतलब जब एक्चुअल में दोनों चीजें इंटरसेक्ट कर रही हैं, ऐसा लग थोड़ी रहा है कि ये इंटरसेक्ट कर रही हैं, ये तो एक्चुअल में इंटरसेक्ट की हैं, ये यहां से टकरा कर वापस आई, ये यहां से टकरा कर वापस आई, दोनों एक्चुअल में इंटरसेक्ट की, तो कैसी इमेज बनेगी, रियल। ठीक, अच्छा रियल हो गई, और रियल के साथ साथ ये उल्टी बनी है तो ये कैसी हो गई, इन्वर्टेड। तो रियल एंड इन्वर्टेड, ये समझ आया? ठीक है। इसका साइज कैसा है तो कोई भी देखकर बता देगा सर यहां तो बड़ा लग रहा है और यहां पर छोटा लग रहा है। ठीक है, तो साइज कैसा है, बहुत छोटा। ये मैंने आपको समझाने के लिए थोड़ा सा और बड़ा साइज बनाया है, लेकिन ये बहुत ही छोटा साइज का बनता है, बहुत छोटा सा। ठीक है, तो वेरी डिमिनिश्ड लिख देता हूं मैं यहां पर। वेरी डिमिनिश्ड का मतलब वेरी स्मॉल इन साइज। अगर कोई बच्चा ऐसे लिखना चाहे very small in size, that is okay. ठीक है, तो जब भी आप इमेज फॉर्मेशन करने का, आप मान लो आपके सामने क्वेश्चन आता है, तो आप उसके बारे में क्या क्या बताओगे। नंबर वन, पहला तो फिगर बनाओगे, डायग्राम बनाओगे पूरा प्रॉपर, और डायग्राम बनाने के बाद नेक्स्ट चीजें क्या क्या लिखोगे वहां पर, इमेज फॉर्म्ड एट फोकस।
इमेज कैसी दिख, ये तो हो गया कि position of image at focus क्या है, ये पोजीशन ऑफ इमेज, ठीक है। सबसे पहले पोजीशन बता दी। दूसरी चीज रियल एंड इन्वर्टेड क्या है, नेचर। रियल एंड इन्वर्टेड क्या है उसका, अगर कोई पूछे यहां पर जब ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर रखा होता है तो जो आपकी इमेज फॉर्म होती है उसका नेचर कैसा है, तो आप कहोगे रियल बनी है और कैसी बनी है, inverted. This is the nature of image, ठीक है। तीसरा, फिर आपसे पूछा जाए कि इमेज का साइज बताइए, तो आप क्या कहोगे, छोटी सी बनी है, very diminished, very very small, ठीक है। तो ये हो गई क्या, पोजीशन, ये क्या हो गया, नेचर, और ये क्या हो गया, size, size of the image. ये सब इमेज के बारे में बातें होंगी। ये आपका एक पार्ट कंप्लीट हुआ, एक पोजीशन कंप्लीट हुई, ठीक है। इस पोजीशन को बनाने के लिए एक बार फिर से कोई भी एक रे लाया और रिफ्लेक्ट कर गई, एक रे लाया रिफ्लेक्ट कर गई, दोनों रिफ्लेक्टेड रे जहां भी एक दूसरे को मीट की, दोनों रिफ्लेक्टेड रे जहां भी मीट की वहीं पर क्या बन गई, इमेज बन गई। और इमेज बनी कहां पर, हमने देखा तो फोकस पर। क्लियर है ये बात, ठीक। अब इसके बाद नेक्स्ट सेकंड जो पोजीशन होगी वो क्या पोजीशन होगी वो मैं आपको बताता हूं, हालांकि हम लास्ट क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। ये कोई एक कॉनकेव मिरर है, ठीक है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ये पोल है, और यहां पर कहीं मैंने माना क्या है, सेंटर, ठीक है। अच्छा, अब ऑब्जेक्ट को इंफिनिटी से जब आप लेकर आओगे तो यहां कहीं खड़ा करोगे उसे, कहां पर, सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे। तो मैंने यहां पर लिखा beyond centre of curvature, यानी बियॉन्ड सी। ये किसके बारे में है, ऑब्जेक्ट के बारे में। ऑब्जेक्ट मेरा यहां पर रखा हुआ है, ठीक है। मैं पूरा एक डायग्राम बनाऊंगा अच्छा सा, ठीक है, और डायग्राम बनाने के बाद फिर जो मैं बातें वहां से कंक्लूड करूंगा वो किसके बारे में करूंगा, इमेज के बारे में, ठीक है। ओके, करते हैं। <clears throat> ये कोई एक ऑब्जेक्ट है AB, इसी की इमेज हमें चाहिए यहां पर कहीं, ठीक है। तो इसकी इमेज कैसे बनाएंगे, तो आंसर है जो हमने चार रूल पढ़े हैं उनमें से कोई भी दो रूल फॉलो कर लें। तो पहला वाला रूल फॉलो करें। पहला रूल ये कहता है सर कि अगर कोई भी रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएगी तो वो आफ्टर रिफ्लेक्शन कहां से पास करेगी, फोकस से। तो ये पॉइंट फोकस रहा होगा। इसमें कोई डाउट है क्या? नहीं सर, कोई डाउट नहीं, ये तो क्लियर हो गई बात, ठीक है। अब इसके बाद दूसरा रूल यूज कर रहा हूं। दूसरा रूल ये कहता है कि अगर कोई भी रे फोकस से आएगी तो आफ्टर रिफ्लेक्शन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी, ठीक है, यही तो कहता है। तो मैं ये देखो, ये इंसिडेंट रे आई और यहां पर अब ये क्या होने जा रही है, रिफ्लेक्ट होने जा रही है, तो ये रिफ्लेक्ट हो गई।
इसमें क्या डाउट है? कुछ भी नहीं सर। देखो पैरेलल आई रिफ्लेक्ट हो गई, फोकस से आई पैरेलल हो गई, लेकिन ये दोनों रिफ्लेक्टेड रे एक जगह पर कहीं एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, कर रही हैं या नहीं कर रही हैं? तो आंसर है यस, यहां पर कहीं कर रही हैं। ये पोजीशन एक्चुअल में कहां है? तो आंसर है बिटवीन सी एंड एफ। तो ये हमारा ए है और ये बी, ठीक है। तो सबसे पहले आप मुझे बताएंगे कि जो पोजीशन ऑफ इमेज है वो कहां है।
Between C and F.
हाँ, तो आपने कहा sir between C and F, ये पोजीशन की बातें हो गई, ठीक है बच्चों। इसके बाद नेक्स्ट, अब आप मुझे बताओगे कि उसका नेचर कैसा है।
Sir real and inverted. नहीं, real
Real and inverted. Real and real क्यों कहा आपने?
क्योंकि इंटरसेक्ट हो रही है।
एक्चुअल में इंटरसेक्ट कर रही है, एक्चुअल में मीट कर रही है ये दोनों रे एक दूसरे को। ये यहां से आई, ये यहां से आई, एक्चुअल में मीट की, तो इसलिए इमेज बनेगी रियल। और सर ये उल्टा बना है, उल्टा क्यों बना है? कि जो ए से जो आ रहा था ना, ए वाली रे देखो यहां है, ये वाली रे भी कहां से आ रही थी? ए से। तो ये जब रिफ्लेक्शन के बाद यहां आएंगी तो जो मेरा ए वाला पॉइंट है वो मुझे यहां दिखेगा और बी वाला यहां दिखेगा। तो ये कैसी बनी? उल्टा बना। तो इसलिए मैं क्या कहूंगा? Real and inverted. ठीक है सर, इसमें भी कोई डाउट नहीं। अब इसके बाद साइज के बारे में बात करते हैं। देखो सर, ये साइज देखने में पता चल रहा है कि ऑब्जेक्ट कैसा है, बड़ा है, और साइज उसके कंपैरिजन में कैसा है, छोटा। पहले जो बन रहा था वो बहुत छोटा बनेगा, लेकिन अब जो है थोड़ा बड़ा तो हुआ है, लेकिन अभी भी हमारे ऑब्जेक्ट से कैसा है, छोटा है इमेज का साइज। तो मान लो पहले आपने वेरी डिमिनिश्ड लिखा, अब सिर्फ डिमिनिश्ड लिख दो, ठीक है। तो ये मैं यहां लिख देता हूं डिमिनिश्ड, या पहले आपने वेरी स्मॉल इन साइज लिखा, अब सिर्फ स्मॉल इन साइज लिख दो, then object. ठीक है, ये बात आ गई आपको, क्लियर है? ठीक है, तो ये हो गई बच्चों दो पोजीशन। अब मेरा ऑब्जेक्ट यहां तक आ चुका, अब मैं नेक्स्ट जब बनाऊंगा तो ऑब्जेक्ट को कहां पर ले जाकर रख दूंगा? सी पर, एट सेंटर ऑफ कर्वेचर। ठीक है, तो मैं लेकर जाता हूं थर्ड, when object कहां पर रखा हो? सी पर रखा हो। ठीक है, तो रखते हैं चलो सी पर। तो ये मान लीजिए एक मिरर है और ये जो मिरर हम बना रहे हैं ये कॉनकेव मिरर है। ओके, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ये पोल है और ये कहीं यहां पर सेंटर ऑफ कर्वेचर है। ओके, ये आसान है बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं इसमें। अच्छा, अब हम अपने ऑब्जेक्ट को कहां पर रखने वाले हैं? तो आंसर सब सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ही रखने वाले हैं। ये ए बी, कहां पर रखा है? सेंटर ऑफ कर्वेचर पर, ठीक है। अब इमेज फॉर्मेशन करना स्टार्ट करो इस ऑब्जेक्ट का। तो इमेज फॉर्मेशन कैसे कराते हैं? तो आंसर सर दो रे ले लो कोई सी भी जो आपको ठीक लगती हो, ठीक है। तो मुझे तो सबसे पहली वाली जो ठीक लगती है वो ये कि इसमें से एक रे लेकर जाओ, कैसी? पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, और उसे पास करा दो कहां से? फोकस से, ठीक है, फोकस से पास करा दो। ये करा दिया सर, लो पास करा दिया फोकस से, ये आई फोकस से, ठीक है। और इस अब ये फोकस से आई है तो अब ये पैरेलल हो जाएगी, तो ये पैरेलल हो गई। ऐसा कुछ बनाया मैंने, थोड़ा सा और आगे बनना चाहिए ये। इसको मैं यहाँ ऐसा कहीं लेकर जाता हूँ और ऐसा, ठीक है। ये फोकस से आई और क्या हो गई? पैरेलल हो गई, ठीक है। ये तो अब इसकी जो इमेज बनी है वो कहाँ पर बनी है? सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ही बन गई। कहाँ पर बन गई? सेंटर ऑफ कर्वेचर पर, ठीक। जितना बड़ा साइज ऑब्जेक्ट का है उतना ही बड़ा इमेज का भी साइज बन रहा है। तो अब हम इमेज के बारे में अगर चीजें लिखें तो क्या क्या लिखेंगे? तो आंसर है, सबसे पहली चीज तो सर आप ये लिख लो कि इमेज बनी है, पोजीशन कहां पर है? Centre of curvature. तो आप लिखोगे इमेज के बारे में, इमेज बनी एट सी, ठीक है। सेकंड जो बात आप लिखोगे, नेचर, नेचर कैसा? रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है, रियल एंड इन्वर्टेड, कोई प्रॉब्लम नहीं आई सर इसमें तो, ये तो बहुत आसान है। और थर्ड बात ये सर, साइज जो है वो सेम है, है ना, तो same as object, sorry size भी लिखना चाहिए मुझे, साइज सेम एज ऑब्जेक्ट। तो हुआ क्या, ध्यान से सुनना, हमारा ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर रखा था, इमेज कहां बनी थी? फोकस पर। फिर ऑब्जेक्ट को हम यहां लेकर आ गए, इमेज एक कदम आगे बढ़ गई थी, बिटवीन कहां बन गई थी? C and F। फिर ऑब्जेक्ट को हम एक कदम आगे लेकर आ गए, कहां पर? Centre of curvature. तो इमेज भी एक कदम आगे आ गई, अब कहां पर आ चुकी है? सेंटर ऑफ कर्वेचर पर, आया ना। पहले इमेज छोटी बनी, बहुत छोटी बनी, वेरी डिमिनिश्ड, फिर डिमिनिश्ड, और अब कैसी साइज की हो चुकी है? सेम साइज की। और अब जब नेक्स्ट बनाओगे ना तो वो ऑब्जेक्ट से बड़ी होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो नेक्स्ट पोजीशन क्या होगी ऑब्जेक्ट की? तो आंसर यहां तक तो आ गए। अब कहां पर रख दें? सी और एफ के बीच में, ठीक है। तो नेक्स्ट और फोर्थ यहां बनाता हूं, ऑब्जेक्ट जब रखा हो कहां पर? बिटवीन सी एंड एफ, ठीक है। ओके चलो बनाते हैं।
ये एक मिरर है और ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ये पोल है और ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है। ओके, अब मान लो यहां पर कहीं फोकस भी रहा होगा, ऐसा मैंने माना ये, ठीक है। ऑब्जेक्ट को यहां रख दिया हमने कहीं, ए बी। ओके, अब आप क्या करोगे, दो रेज बनाओगे। पहली रे तो मैं पैरेलल वाली ही बनाता हूं, ठीक है। तो पहली रे मैंने ये बनाई पैरेलल, ठीक है। ये आफ्टर रिफ्लेक्शन कहां से पास करेगी, फोकस से। तो ये आफ्टर रिफ्लेक्शन ये गई फोकस से, ठीक है। एक काम हो गया। अब दूसरा काम कराओ। दूसरा काम क्या है, दूसरा काम ये है कि दूसरी रे जो है वो जाएगी कहां से, फोकस से, और वो आफ्टर रिफ्लेक्शन क्या हो जाएगी, पैरेलल, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। तो मैं इसको पैरेलल लेकर आता हूं, ये यहां पर कहीं आ रही होगी ये, ठीक है। ये जो आ रही है ये कहां पर आई है इमेज, बियॉन्ड सी। अब कहां बनी, सी के पीछे, ठीक है, बियॉन्ड सी बनी। तो अब आप इमेज के बारे में लिखो। इमेज के बारे में प्यारे बच्चों जब आप लिखोगे तो आप कहोगे इमेज की जो पोजीशन है वो है बियॉन्ड सी, बियॉन्ड सी। कोई डाउट है क्या इसमें? नहीं। अरे मैंने कुछ भी ऐसा नहीं किया जो डाउट वाला हो। पैरेलल गई, फोकस से आई, फोकस से गई, पैरेलल आई, दोनों रिफ्लेक्टेड रे ने दोनों को इंटरसेक्ट कर दिया, वहां मैंने कह दिया इमेज बन गई। इमेज मेरी ऑटोमेटिकली सी के पीछे बन रही है, तो मैंने लिख दिया बियॉन्ड सी, ठीक है। और आपको ये बात समझ में आ रही हो कि ये दोनों एक्चुअल में दोनों एक दूसरे को मीट कर रही हैं, ठीक है। तो इसलिए nature real and inverted. Okay, ये तो समझ आ गई सर बात। इसके बाद थर्ड वाला जो पॉइंट होता है वो होता है साइज। तो अब इमेज का साइज ऑब्जेक्ट के साइज से क्लियरली दिखाई दे रहा है, बड़ा हो चुका है, ठीक है। तो आप यहां पर लिख दो एनलार्ज, या ये लिखकर आ जाओ कि image size greater than object size, ठीक है। आप ऐसा भी लिख के आ सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपको केवल ये बात बतानी है कि वो कैसा दिखता है। तो आप कहोगे ठीक है ऑब्जेक्ट से बड़ा दिखता है, उसमें आप कोई भी वर्ड यूज करो, एनलार्ज यूज करो, लार्ज यूज करो, जो भी ठीक लगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहां तक समझ आया? अब ऑब्जेक्ट कहां पर आ चुका, बिटवीन सी एंड एफ। अब इसको जब देखो हमने क्या किया था इससे पहले वाले में, ध्यान रखना, इससे पहले वाले में ऑब्जेक्ट सी पर था, इमेज यहां पर थी। ऑब्जेक्ट ने इधर जंप किया तो इमेज ने इधर जंप कर दिया। अब मैं ऑब्जेक्ट को एफ पर जंप करूंगा तो इमेज कहां चली जाएगी, इंफिनिटी पर चली जाएगी। जाएगी या नहीं जाएगी? तो मैं वही करने वाला हूं। यहां पर नेक्स्ट जंप कराता हूं, जंप कहां कराना है? At focus. Focus पर लेकर जाऊं ऑब्जेक्ट को, ठीक है, लेकर जाता हूं। फिफ्थ नंबर, जब मेरा ऑब्जेक्ट रखा होगा कहां पर? एट फोकस, ठीक है। ये एक कॉनकेव मिरर है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ये पोल है, और ये यहां कहीं सेंटर ऑफ कर्वेचर है, और इनके बीच में यहां कहीं फोकस रहा होगा, ठीक है। अब हमें ऑब्जेक्ट को फोकस पर ही रखना है, ठीक है। ये मैंने ऑब्जेक्ट रख दिया AB, कहां रखा है ये? फोकस पर, ठीक है। इसमें कोई डाउट है क्या? ऑब्जेक्ट फोकस पर रख दिया, ठीक है। अब इमेज फॉर्मेशन कराने के लिए दो रे चाहिए, तो उनमें से एक रे तो पक्का है, कौन सी वाली? पैरेलल वाली। पैरेलल कौन सी वाली? पैरेलल वाली लेकर चले जाओ, आसान होता है। क्यों आसान क्यों होता है सर? क्योंकि देखो ये पैरेलल लेके गए और कहां से पास करा दी? फोकस से पास करा दी, ठीक है, यस। <coughs> अच्छा, और दूसरी अब सर कहां से पास कराएं? सेकंड वाली तो सर हमने ये पढ़ी थी कि फोकस से पास कराओ और पैरेलल कर दो, लेकिन सर अब तो ऑब्जेक्टिव फोकस पर रखा है तो ये दिक्कत है। तो सेकंड के बाद अब थर्ड पे चले जाओ, मैं कहता हूं कहां चले जाओ? थर्ड पे चले जाओ। थर्ड वाला क्या है? थर्ड वाला ये कहता है कि कोई भी रे, अब ये जो सोर्स है इससे तो सब तरफ रे निकल रही होंगी ना, तो कोई भी रे जो कहां जा रही होगी? सेंटर ऑफ कर्वेचर से। कहां से आ रही होगी? सेंटर ऑफ कर्वेचर से। ये टकराई होगी और टकराने के बाद ये अपने पाथ को क्या कर रही होगी? <laughs> रिट्रेस कर रही होगी। अब ये वाली रे इधर जा रही है, इसको थोड़ा सा मुझे ऐसा बनाना पड़ेगा जिससे कि आपको चीजें समझ में आए। एक सेकंड, थोड़ा सा इधर करता हूँ। ये देखो यहां से ऐसे जा रही है, ये वापस आएगी अपने पास में, आया ना, आएगी। तो ये अपने पाथ में जब वापस आएगी ऐसा कहीं जा रही होगी, थोड़ा रफ फिगर है ये, ठीक है, ऐसा जा रही होगी। और जो पैरेलल हो गई थी वो क्या हो रही होगी? फोकस से पास कर रही होगी, ऐसे फोकस से पास कर रही होगी, ऐसे कहीं। अब आपको एक चीज दिख रही है क्या, कि ये दोनों रे ऐसे होने वाली हैं और आगे जाकर क्या कर जाएंगी, एक दूसरे को मीट कर जाएंगी, इंटरसेक्ट कर जाएंगी। अभी तो नहीं की है, लेकिन अभी कहीं इंटरसेक्ट कर रही है क्या? नहीं, आगे जाकर कहीं ना कहीं मीट कर जाएंगी। तो जो आगे जगह होगी उस सब जगह का नाम क्या होता है? क्या नाम होता है? अभी मीट नहीं की है, लेकिन हाँ इंफिनिटी पे जाकर कहीं ना कहीं मीट जरूर कर गई होंगी। तो एक्चुअल में मीट की होंगी या हमें ऐसा लग रहा है? एक्चुअल में मीट की होंगी, एक्चुअल रही तो जा रही है उस साइड में, तो मीट कर गई होंगी। कहां पर? इंफिनिटी पर। <coughs> तो एक बार फिर से कैसे बनाया सर ये? ऑब्जेक्ट कहां रखा है?
फोकस पर। ठीक है सर, एक रे पैरेलल गई और फोकस से पास कर गई। अब फोकस वाली जो थी कि फोकस से जाने वाली, तो फोकस पे तो रखा ही ऑब्जेक्ट, तो सेकंड रूल यूज नहीं किया हमने, थर्ड यूज कर लिया। थर्ड क्या कहता है कि कोई भी रे जो ऐसे गई होगी वो अपने पाथ में क्या कर गई होगी, तो वापस ऐसे जा रही होगी। और ये दोनों रे इधर तो ऐसी हैं लेकिन इधर की साइड में मीट कर गई होंगी, कहां पर? इंफिनिटी पर। ठीक है, तो हम इमेज के बारे में जब लिखेंगे तो हम लिखेंगे नंबर 1, इमेज की पोजीशन कहां है? At infinity. कैसी रही होगी? नेचर है sir real and inverted. Real क्यों कह रहे हो सर? क्योंकि ये कहीं ना कहीं मीट कर गई होंगी, हो सकता है यहां आगे जाके मीट कर जाए, मैं पूरा बोर्ड पर ऐसे बनाऊं तो कहीं ना कहीं मीट कर जाएंगे। ठीक है, और थर्ड अगर हम बात करें तो उसका जो साइज बना होगा वो बहुत बड़ा बना होगा। बड़ा बना होगा कि नहीं बना होगा? दिखाऊं थोड़ा सा ऐसा करके, जैसे यहाँ कहीं आकर ऐसे, तो ये मान लो प्रिंसिपल एक्सिस है, देखो इतना बड़ा बना होगा इमेज, यहाँ पर मीट करी होगी तो इमेज इतनी बड़ी, ऑब्जेक्ट इतना सा है और इमेज इतनी बड़ी बनी होगी कहीं। ठीक है, तो आपको ये बात समझ में आ गई कि जब इमेज फॉर्म हुई होगी, जब आगे जाकर मीट किए होंगे तो बड़ा इमेज बना होगा, तो आप लिखेंगे क्या? Highly enlarge. ठीक है, क्लियर हो गई बात, इसमें किसी को कोई डाउट? अब क्योंकि हमारा ऑब्जेक्ट फोकस पर आ चुका है तो अब मेरे पास एक ही पोजीशन बची है बिटवीन फोकस एंड पोल। मैं यहां रखकर दिखाता हूं अब आपको ऑब्जेक्ट को। ठीक है, तो when object between focus and pole, तब क्या होता होगा? तो आंसर है कि हमने एक मिरर बनाया जो कि एक कॉन्केव मिरर है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ये पोल है, और यहाँ कहीं रहा होगा, ऐसा मैंने माना, यहाँ कहीं सेंटर ऑफ कर्वेचर रहा होगा। ठीक है, और यहाँ पर कहीं क्या रहा होगा? फोकस रहा होगा। ठीक है, और यहाँ कहीं ऑब्जेक्ट रखा हुआ है ये AB। ठीक है बच्चों, यहां तक कोई डाउट है क्या? बोलो। ये अरे ऑब्जेक्ट ही तो रखा है अभी तो, बिटवीन सी एंड वो sorry F and P, object ही तो रखा है अभी तक, कुछ नहीं किया है। अब करना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, क्या करें सर? सबसे पहला काम तो आप ये करो बच्चों कि एक पैरेलल रे बनाओ। ठीक है, बना दी सर, ये लो पैरेलल रे बना दी। और हम जानते हैं क्या फोकस से पास करेगी, ये तो पक्का है, तो ये वाली रे जो पैरेलल है वो फोकस से जाएगी।
सर फोकस से पास।
ठीक है, ये ऐसे कहीं गई होगी। ठीक है, यहां तक समझ आ रही है? मैं ये सारे फिगर जो डायग्राम बना रहा हूं ये सब रफ बना रहा हूं, आप आराम से पेपर पेन पे बनाओगे अच्छे से बन पाएंगे। ठीक है, ओके, ये हो गया। अच्छा, एक काम और करना पड़ेगा सर अब आपको, वो क्या? बोलो बोलो बोलो।
सर आपको दूसरी रे।
सर दूसरी रे लेनी पड़ेगी।
दूसरी रे लेनी पड़ेगी। दूसरी रे मैं मान लो ले लेता हूं सेंटर ऑफ कर्वेचर वाली। कौन सी ले लेता हूं?
Centre of curvature.
Centre of curvature वाली, ठीक है। तो ये मैंने रे ली एक, यहां से कहीं ऐसे एक रे ले ली ऐसे, ठीक है। ये मैंने एक रे ले ली, ये कहां से आ रही है बोलो? सेंटर ऑफ कर्वेचर पर गई और फिर अपने पाथ को क्या कर रही होगी? रिट्रेस कर रही होगी। अभी तक मैंने जो बोर्ड पर बनाया इसमें बताओ क्या डाउट है? कुछ भी नहीं सर। देखो पैरेलल गई, फोकस से गई, सेंटर ऑफ कर्वेचर से गई होगी तो अपने पाथ को क्या कर रही होगी?
Trace.
यहां तक ठीक है। अब इस वाले फिगर में देखकर क्या आपको नहीं लगता है कि ये वाली दोनों रे इधर मिलेंगी जाके, ना कि इधर मिलेंगी? दिख रहा है?
सर इधर भी तो मिल सकते हैं।
इधर वाली नहीं मिलेगी, इधर देखो पतला है और इधर चौड़ा है, जिधर पतला होगा उधर ही तो मिलेगी।
नहीं, अगर हम फोर्थ रूल ट्राई करें तो उससे तो हो सकता है।
तो हमने हाँ, नहीं होगी सर।
आप कोई सा भी रूल ट्राई करो मिलेगी नहीं। फोर्थ रूल भी ट्राई कर लो तब भी मिलेगी नहीं। अगर मान लो कोई एक रे इस वाले ऑब्जेक्ट से आप यहां लेकर आए तब भी वो ऐसी जाएगी, तब भी ये क्या होगा ऐसा, और उधर ही जाकर मिलेगी।
हाँ सर।
तो आप रूल कोई सा भी लगाओ तो ये मत सोचना कि सर ने अपने कन्वीनियंट के लिए थर्ड वाला लगा दिया। मैंने कन्वीनियंट लिया जरूर है जिससे कि आसान हो जाए, जो आपके लिए आसान हो जाए, लेकिन आप रूल कोई सा भी यूज करते हैं इसमें इमेज फॉर्मेशन वही होगा जहां होना है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। तो इधर क्या हो रहा है, ये ऐसा जा रहा है, ऐसा फैलेगा, और इधर की तरफ क्या होगा, मीट करेगा। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वहां तो रे जा ही नहीं रही है, रे तो इधर जा रही है, ठीक है ना।
हाँ सर।
ये कुछ ऐसा फिगर है, ये ऐसा, ठीक है, और ये ऐसा ऐसा है, ये ऐसी तो आ रही है, ये आ रही है और एक ये आ रही है, ठीक है ना। तो अब इसमें क्या है, ये वाली जो रे है मुझे पीछे की तरफ बढ़ानी पड़ेगी, ये वाली भी क्या करनी पड़ेगी, पीछे बढ़ानी पड़ेगी, तब जाकर कहीं मीट करेंगी, है ना। एक्चुअल में तो मीट करेंगी नहीं, हमें क्या करना पड़ेगा, इन्हें मीट करवाना पड़ेगा by with the help of geometry, ठीक है। तो मैंने पेंसिल ली और पेंसिल से इसको पीछे खींचा और इसको पीछे खींचा। अब ये दोनों यहां पर जाकर कहीं मीट कर गई, ठीक है, करी नहीं है ऐसा, मुझे लग रहा है कि वहां जाकर कहीं मीट कर जाएंगी, ठीक है, एक्चुअल में मीट नहीं कर रही हैं। तो यहां पर क्या फॉर्म हो गई होगी, एक इमेज। अब जो ए है वो यहां दिख रहा होगा या नहीं दिख रहा होगा बोलो, क्योंकि दोनों रे यहीं तो जा रही हैं, तो यहां ए बना होगा और यहां बी बना होगा। अब ये जब बना कहां पर है, तो आंसर है इमेज के बारे में। अब हम ये लिखेंगे कि जो इसकी पोजीशन है वो बिहाइंड the mirror है। कहां पर? मिरर के पीछे जाकर इमेज बनी।
और कैसी इमेज बनी?
Virtual.
Virtual. Virtual बनी सर। वर्चुअल क्यों? क्योंकि मैं टच नहीं कर सकता, टच नहीं कर सकता नंबर एक। जैसे गेमिंग की दुनिया होती है उसमें कुछ टच नहीं कर सकते, वर्चुअल दुनिया है, ऐसे ये भी कैसी है? वर्चुअल। ठीक है, एक्चुअल में कुछ नहीं हो रहा है, सब कुछ वर्चुअल है, एक्चुअल में मीट नहीं कर रही है इसलिए वर्चुअल कहा। ठीक है, और कैसी बनी है? इरेक्ट। कैसी बनी है? Erect, virtual and erect. सीधी इमेज बनी है, उल्टी थोड़ी बनी है। उल्टी बनती तो हम क्या कहते? इन्वर्टेड, लेकिन ये तो सीधी बनी तो हम क्या कहेंगे? Virtual and erect. ठीक है, ये समझ आया? ठीक, इसके बाद साइज कैसा है? तो ऑफ कोर्स बड़ा साइज है, ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में बड़ा साइज है। ठीक है, ये वाला केस एक बार फिर से ध्यान से समझेंगे। ऑब्जेक्ट कहां पर रखा है? बिटवीन फोकस एंड पोल रख दिया सर। फिर हमने पहला रूल लगाया, पैरेलल गई और फोकस से पास कर गई। फिर हमने दूसरा रूल लगाया, सेंटर ऑफ कर्वेचर से जा रही होगी, अपने पाथ को रिट्रेस कर रही होगी, लेकिन ये दोनों रे ऐसे ही जा रही हैं और इधर की तरफ जाकर कहीं मीट कर रही हैं, तो हमने ज्योमेट्री से पीछे मीट कराया और मीट कराया तो यहाँ पर इमेज फॉर्म हो गई। और ये क्योंकि हमने ऐसा वर्चुअली बनाया है, ऐसा बनाया है, एक्चुअली मीट नहीं कर रही, इसलिए हमने कहा वर्चुअल एंड डायरेक्ट और इमेज बिहाइंड the mirror. ठीक है, और कैसे साइज की? बड़े साइज की एज कंपेयर टू ऑब्जेक्ट। ठीक है, so these are the 6 image formation by concave mirror. ये आपकी सारी पोजीशन के लिए हो गए। ठीक है, यहां तक बात आ गई समझ में। अब मैं आपको कुछ ऐसी छोटी छोटी सी चीजें बताता हूं जिसकी हेल्प से आप डायरेक्टली एग्जाम में आंसर कर पाओ। क्या एग्जाम में <laughs> मान लो एग्जाम में आंसर क्वेश्चन आ गया कि ऑब्जेक्ट F और P के बीच में रखा हो, तो बताओ इमेज कहाँ बनेगी? तो आपको पता है कि इमेज कहाँ बनेगी, बिहाइंड the mirror. ये तो सामने फिगर बन रहा है इसलिए पता है। अदरवाइज क्या करना पड़ेगा, एनसीईआरटी की बुक में एक टेबल दे रखी है, उसको बैठ के याद करना पड़ेगा। तो हम ना तो इमेज फिगर बनाकर सोचेंगे, ना एनसीईआरटी की बुक की टेबल याद करेंगे, हम नए तरीके से करेंगे। कैसे? देखो, ये मिरर है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक है। अब यहां पर पोल होता है, यहां पर कहीं सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है, यहां पर फोकस होता है, यहां कहीं इंफिनिटी होती है। हमारे पास ऑब्जेक्ट को रखने के लिए क्या क्या पोजीशन है? तो आंसर है infinity,
Beyond.
centre beyond centre of curvature, C, F और P।
ठीक है, चार ही जगह हैं, चार मतलब पॉइंट है। तो अपना बोर्ड एग्जाम के अंदर अगर कभी आ जाता है और ऐसा कभी शॉर्ट क्वेश्चन आ जाता है और फटाफट से पता करना है कि कैसी इमेज बन रही होगी, नेचर क्या होगा, पोजीशन क्या होगा, सब कुछ जानना है उसके बारे में, तो फटाफट से पीछे क्या लिख लेना है, इन्फिनिटी CFP, क्या लिख लेना है, ये लिख लिया। ठीक है, ये लिखने के बाद बस एक चीज ऐसी है जो याद होनी चाहिए, जब ऑब्जेक्ट हमने कहां पर रखा, इन्फिनिटी पर, तो इमेज कहां बनती है, बस इसके अलावा और कुछ याद नहीं करना, बस इतनी सी बात याद रखनी है। बाकी सब क्या होगा, बाकी सब जंप करा करा के हो जाएगा। मतलब इसको हम नेक्स्ट पोजीशन पर जंप करा रहे हैं बियॉन्ड सी, तो इसको भी एक पोजीशन जंप कराओ, बिटवीन कहाँ आ गया है ना, आ गया ना। अब इसको एक पोजीशन जंप करा रहे हैं ऑब्जेक्ट को, जब हम, और ये हमारा कौन है, ऑब्जेक्ट, ध्यान रखना ये ऑब्जेक्ट की पोजीशन है, और ये वाली किसकी पोजीशन है, इमेज की पोजीशन है। तो अगर मैंने ऑब्जेक्ट को एक जंप कराया तो इमेज को भी एक जंप करा दो, तो पता चल गया ना, जब ऑब्जेक्ट सी पर रखा होगा तो इमेज भी सी पर बनेगी। अब जब मैं नेक्स्ट वाला आपसे पूछूंगा तो आप फटाफट से आंसर दे दोगे। मैं नेक्स्ट जंप करा रहा हूं, ऑब्जेक्ट मान लो रखा है बिटवीन सी एंड एफ, तो इमेज कहां पहुंच गई होगी। अब आपको डायरेक्ट पता चल गया ना, आपने फिगर तो नहीं बनाया, आपने कोई डायग्राम नहीं बनाया, आपको डायरेक्ट पता चल गया, ये समझ आया, ठीक। अच्छा, अब ऑब्जेक्ट को हम कहां पर ले गए, एक जंप कराया हमने, कहां ले गए, फोकस पर। अब इमेज कहां चली जाएगी, देखो आपको तो सारा याद हो गया बिना डायग्राम बनाए हुए, ठीक, ये हो गया सब। अब इसके बाद ऑब्जेक्ट हमारा कहां पर गया, एफ एंड पी, तब जो इमेज बन जाएगी वो कहां पर, बिहाइंड the mirror. तो मैं अभी क्या कर रहा हूं, उसको 6 को उधर ना बनाकर यहां बना देता हूं, बिहाइंड the mirror. ये वाली पोजीशन आप ध्यान रखना, एक पोजीशन कौन सी है ये, बिहाइंड the mirror, ठीक है। अब ये तो सर पोजीशन पता चल गई, पोजीशन डायरेक्टली बता सकते हो या नहीं? ऑब्जेक्ट मैं कहता हूं बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर है, बताओ इमेज कहां बनेगी, कहां बन रही है, बिटवीन सी एंड एफ, दिख रहा है ना क्लियरली? तो सारी पोजीशन क्लियर हो गई। अब बात आती है कैसी बनेगी, तो आंसर है ये जितने भी केस हैं इन सब में बनेगी कैसी, real and inverted, except only one case. कौन सा? बिहाइंड the mirror, जिसमें कैसी रही होगी, वर्चुअल एंड डायरेक्ट। ओके, ये हो गया। अब तीसरी चीज मैं क्या बोलता हूं लिखने के लिए, साइज। साइज की अगर हम बात करें तो जब सेंटर ऑफ कर्वेचर पर होता है ना ऑब्जेक्ट, तब यहां पर साइज कैसा हो चुका होता है, सेम। कैसा हो चुका है?
तो सेम के बाद इधर जाओगे तो छोटा होगा और इधर जाओगे तो बड़ा होगा। तो इधर की तरफ जा रहे हो तो डिमिनिश्ड या स्मॉल जो भी लिखो, इधर क्या हुआ होगा डिमिनिश्ड, फिर आगे जाकर कैसा हो गया होगा वेरी डिमिनिश्ड। तो इधर साइज छोटा हो रहा है, इधर की तरफ जाने पर क्या हो रहा होगा साइज बड़ा। तो पहले आपने लिखा मान लो इनलार्ज, फिर क्या लिखोगे हाईली इनलार्ज, ठीक है, हाईली इनलार्ज लिखोगे, फिर इनलार्ज या हाईली इनलार्ज जो भी लिखना चाहो that is okay. तो सेम से इधर की तरफ जब जाओगे तो क्या होगा बढ़ेगा, इंक्रीज होगी, और इधर की तरफ, अब आपके सामने बोर्ड पर सब कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। अब मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसके बारे में आप तीनों बातें बताओगे, ठीक है। <coughs> जब ऑब्जेक्ट रखा हुआ है बियॉन्ड सी, ठीक है, तो पोजीशन बताओ इमेज की क्या होगी। जब यहां पर है तो यहां पर रही होगी बिटवीन सी एंड एफ, ठीक, कैसी रही होगी, कैसी रही होगी साइज डिमिनिश्ड। बिल्कुल आसान है। इस तरह से आप इस शॉर्ट ट्रिक से बड़े आसानी से पहचान सकते हो। तो ना आपको कोई टेबल रटनी है, ना आपको <laughs> डायग्राम बना के पता चलेगा, आपको डायरेक्ट पता चल जाएगा, ठीक है।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए gs classes को और करें अपने बोर्ड एंड jee का सपना साकार। Download the app now.